जगत में प्रतेइक वेक्ति को किसी ना किसी प्रकार की निर्बलता अवश्य होती है। कि आप किसी ऐसे वेक्ति को जानते हैं जिसे सब कुछ प्राप्त हो। और हम जीवन की उस एक निर्बलता को जीवन का केंद्र मानकर जीते हैं। किन्तो कुछ वेक्ति ऐसे भी होते हैं जो अपने पुरुशार्थ और श्रम से उस निर्बलता को पराज़त कर देते हैं। क्या भेद हैं उनमें और अन्य लोगों में। या आपने कभी विचार किया है। सरल साउत्तर है इसका जो वेक्ति निर्बलता से पराज़त नहीं होता। जो पुरुशार्थ करने का साहस रखता है रुदय में वो निर्बलता को पार कर जाता है। अधात निर्बलता अवश्य इश्वर्ट देता है किन्तु मर्यादा मिर्यादा मनुष्य का मन ही निर्मित करता है। तो एम विचार कीजे। भविच्य का दूसरा नाम है संघर्ष। रुदय में आज एक्छा होती है और यदि पूर्ण नहीं हो पाती तो रुदय भविच्य की उजना बनाता है। भविच्य में एक्छापून होगी ऐसी कल्पना करता रहता है। किन्तु जीवन, जीवन ना तो भविच्य में है न अतीत में। जीवन तो इस शन का नाम है। अर्थात इस शन का अनुभव ही जीवन का अनुभव है। और हम ये जानते हुए भी इतना सा सत्य समझ नहीं पाते या तो हम बीते हुए समय के स्मरणों को घेर कर बैठे रहते या फिर आने वाले समय के लिए हम यूजनाय बनाते रहते हैं और जीवन जीवन बीत जाता है एक सत्य यदी हम भिदे में उतार लेके कि ना हम भविश्य देख सकते हैं ना ही भविश्य निरमित कर सकते हैं हम तो केवल भैरे और साहस के साथ भुष्य को आलिंगन दे सकते हैं, स्वागत कर सकते हैं भविष्य का, तो क्या जीवन का हर बल जीवन से नहीं भर जाएगा, स्वैंदिचार कीजिए ज्ञान प्राप्ती सदा ही समर्पन से होती है, ये हम सब जानते हैं, किन्तु समर्पन का वास्तविक महत्व क्या है, क्या हमने कभी विचार किया? मनुष्य का मन सदा ही ज्ञान प्राप्ती में विभिन बाधाओं को उत्पन करता है, कभी किसी अन्ने विद्यार्थी से इर्शा हो जाती है, कभी पढ़ाय होए पाठों पर संदेह जनता है, और कभी गुरु द्वारा दिया गया दंद मन को अहमकार से भर देता है, नहीं क्या ऐसा नहीं होता, नजाने कैसे कैसे विचार मन को भटकाते हैं, और मन की इसी अयोग्य स्थिती के कारण हम ज्यान प्राप्त नहीं कर पाते, मन की योग्य स्थिती केवल समर्पन से निर्मित होती है, समर्पन मनुष्य के अहमकार का नाश करता है, इर्शा महत्व कांक शादि भावनाओं को दूर कर फ्रदय को शांत करता है और मन को एकाग्र करता है. वास्तव में ईश्वर की सृष्टी में ना ज्ञान की मर्यादा है ना ज्ञानियों की. गुरु दत्ता तरे ने तो गाय और श्वान से भी ज्ञान पराप्त कर लिया था. अखात विशे ब्रह्म ज्ञानका हो या जीवन के ज्ञानका या गुरु कुल में प्राप्त होने वाले ज्ञानका उसकी प्राप्ती के लिए गुरु से अधिक महत्व है उस गुरु के प्रती हमारा समर्पान क्या ये सत्य नहीं? त् एक मनुष्टे के जीवन में ऐसा खण अवश्य आता है जब सारे स्वाप्त, सारे आशाएं, सारे द्रिश्ट, स्वस्ख हो जाते हैं जीवन के सारे आयोजन ही दिखर जाते हैं एक और धर्म होता है और दूसरी और दुख्ष्ष्ट किसी को धर्म संक्ट नहीं जब धर्म का वहन ही संक्ट को और धर्म का त्याग ही तुख को विचार कीजिए कभी किसी इस वजन के विरोध सत्य बोलने का अफसर प्राप्त हो जाता है कभी ठीक दर्यद्रता के समय सरलता से चोरी करने का मार्ग प्राप्त हो जाता है कभी किसी शक्ति शाली राज नेता या राजा के करमचारी का अधर्म प्रकट हो जाता है तब के जीवन में ऐसी घटना बंती ही रहती है अधिक्तर लोग ऐसे किसी क्षंड को धर्म संकट के रूप में जान ही नहीं पाते हैं हमें किसी प्रकार के संगर्ष का अनुभव ही नहीं होता है सहजता से सुख्ष की और खिचे चले जाते हैं जैसे मक्ती गुड़ की और खिची चली जाती है कि वास्तव में घर्म संक्रट टाक्ट इश्वर के निकट जाने का स्कंड होता है यदि हम संगर्षों से भैवी इतना तुक्की और आकर्षितना अपने धर्म पर रिड़ रहे तो इश्वर का साक्षातकार दूर नहीं है पवन से युद करने वाला पत्ता यदि पेड़ से गिरता है तो भी आकाश की और उत्ता है पवन से दुखने वाली हाँ वही भूमी पर रह जाती है अर्था धर्म संकट से यदि हम संकट को ही टालती है तो दुख तो मिलता है जीवन बढ़ता है किन्तू क्या चरित्र नहीं चूपता क्या आत्मा दरिद्र नहीं हो जाती है क्या इश्वर से अंतर नहीं हो जाता है तो एम विचार की दो वेक्ती जब निकट आते हैं तो एक दूसरे के लिए सीमाएं और मर्यादाएं निर्मित करने का प्रैत में अवश्य करते हैं हम यदि सारे संबंधों पर विचार करें तो देखेंगे कि इन सारे संबंधों का अधार यहीं सीमाएं हैं जो हम दूसरों के लिए निर्मित करते हैं क्या हमने कभी विचार किया विमाओं के बारा हम दूसरे व्यक्ति को निर्णे करने की अनुमती नहीं दे अपना निर्णे उस व्यक्ति पर खोकते अर्फार किसी की स्वतंत्रता का अस्विकार करते हैं और जब स्वतंत्रता का अस्विकार किया जाता है तो उसका रिदे दुख से भर जाता है और जब वो सीमाओं को तोड़ता है तो हमारा रिदे करोच से भर जाता है क्या ऐसा नहीं होता है पर यदि एक दूसरे की स्वतंत्रता का सम्मान किया जाए तो किसी मर्यादाओं या सीमाओं की आविशक्ता ही नहीं होती अर्फार जिस प्रकार स्विकार किसी संबंध का दे है क्या वैसे ही स्वतंत्रता किसी संबंध की आत्मान है क्यों विजार की सब के जीवन में ऐसा प्रसंग अवश्य आता है कि सत्य कहने का मिश्चे होता है रिदे में किन्तु मुख से सत्य निकल नहीं पाता है कोई भए मन को घेर लेता है किसी घटना अथ्वा प्रसंग के बारे में बात करना या फिर स्वयम से कोई भूल हो जाए उसके बारे में कुछ बोलना क्या ये सत्य है नहीं ये तो केवल तथ्य है अर्थात जैसा हुआ ता वैसा केवल बोल देना समाने सी बात किन्तु कभी-कभी उस तथ्य को बोलते हुए भी भय लगता है कदाचित किसी दूसरे की भावनाओं का विचार आता है मज़ी दूसरे को दुख होगा ये भय भी शब्दों को रोकता है तो ये सत्य क्या है क्या हमने कभी विचार किया है जब भय रहते होए भी कोई तथ्य बोलता है तो वो सत्य कहलाता है वास्तव में सत्य कुछ और नहीं केवल निर्भयता का दूसरा नाम और निर्भय होने का कोई समय नहीं होता क्योंकि निर्भयता आत्मा का स्वभाव है अर्थात क्या प्रतेक शर्ण सत्य बोलने का शर्ण नहीं होता स्वें विचार कीजिए श्रेश्चता का क्या अर्थ है श्रेश्चता का अर्थ है दूसरों से अधिक ज्यान प्राप्त करना अर्थात मूल ने इस बात का नहीं कि स्वयम कितना ज्यान प्राप्त किया मूल ने इस बात का है कि प्राप्त किया हुआ ग्यान अन्ने लोगों से कितना अधिक है और स्पर्धा में वजय अंतिम कब होती है कुछ समय के लिए तो श्रेष्ट बना जा सकता है किन्तु सदा के लिए कोई श्रेष्ट नहीं रह पाता फिर वही असंतोश तीड़ा और संघर्ष जन्म लेता है किन्तो श्रेष्ट बनने के बदले यदी उत्तम बनने का प्रेत्न करें तो क्या होगा उत्तम का अर्थ है कि जितना प्राप्त करने योग्य है वो सब प्राप्त करना किसी से अधिक पाने की इक्षा से नहीं मात्र आत्मा की त्रिप्ती हे तो कुछ प्राप्त करना उत्तम के मार्ग पर किसी अन्य सिस्परधा नहीं होती स्वैम अपने आप से स्वर्धा होती है अर्थात उत्तम बनने का प्रेत्न करने वाले को देर अबेर सारा ज्यान प्राक्थ हो जाता है बिना प्रेत्न के ही वो श्रेष्ट बन जाता है किम्तू जो श्रेष्ट बनने का प्रैथ्न करता है वो श्रेष्ट बने या ना बने उत्तम कभी नहीं बन पाता जप्रों और पूर्वभासों के अधार पर हम भविष्चे के सुख दुख की कलपना करते हैं मविष्चे के दुख कारण धूर करने के लिए हम आज योजना बनाते हैं किम्तू कल की संकट को आज निर्मूर करने से हमें लाप मिलता है या आनी पहुचती है ये प्रश्ट हम कभी नहीं करते हैं सत्य तो ये है कि संकट और उसका निवारन ताथ दंते रेक्टी के लिए भी और कृष्टी के लिए नहीं आप अपने भूतकाल का स्वरण कीजिए इती हास को देखें आप सुरंथ ही ये जान पाएंगे कि जब जब संकट आता है तब तब उसका निवारन करने वारी शक्ती भी जन लेती है यहीं तो जगत का चलन है वस्तुत संकट ही शक्ती के चन का कारण है प्रतेक वेक्टी जब संकट से निकलता है तो एक पद आगे बढ़ा होता है अधिक चमकता है आत्म विश्वास्ते अधिक भरा होता है ना केवल अपने लिए अभी तू विश्व के लिए भी क्या यह सकते नहीं वास्तव में संकट का जन में है एक अफसर का जन अपने आपको बदलने का अपने विचारों को उचाई पर करने का अपने आत्मा को बल्वान और ज्ञान मंदित बनाने का अपने यह कर पाता है उसे कोई संकट नहीं होता किन्तु जो यह नहीं कर पाता वो तो स्वय में तंकट है विश्व के लिए विचार कीजिए कभी कभी कोई घटना मनुष्य के जीवन की सारी योजनाओं को तोड़ देती और मनुष्य उस आघात को अपने जीवन का केंद्र मान लेता पर क्या भविश्य मनुष्य की योजनाओं के आधार पर नर्मित होते हैं नहीं जिस प्रकार किसी उचे परवत पर स्थर्व प्रथम चड़ने वाला उस परवत की तलाई में बैठकर जो योजना बनाता है क्या वही योजना उसे उस परवत की चोटी तक पहुंचाती है नहीं वास्तव में वो जैसे जैसे उपर चड़ता है वैसे वैसे उसे नहीं नहीं चुनौतियां नहीं नहीं विडंबनाए नहीं अब्रोध मिलते हैं वह अगले पत्का दिर्णे करता है। सते इक वद पर उसे अपनी योजनाव को बदलना पड़ता है। कहीं पुरानी योजना उसे खाई में न ढखे दे। वह परवत को अपने योग्य नहीं बना पाता। दिवस्वेम को परवत के योग्य बना सकता है। क्या जीवन के साथ भी ऐसा ही नहीं। जब मनुष्य जीवन में किसी एक चुनौती को, एक अवरोध को अपने जीवन का केंद्र मान लेता है, अपने जीवन की गति को ही रोग देता है, तो वो अपने जीवन में सफल नहीं बन पाता। और ना ही सुख और सांती प्राप कर पाथा अर्थाथ जीवन को अपने योग्य बनाने के बदले स्वैम अपने को जीवन के योग्य बनाना ही तफलता और सुटता एक मात्र मार्ग नहीं स्वैम विचार कीजें जीवन का हर अख्षण निन्ने का अख्षण होता है प्रतेक पद पर दूसरे पद के विशय में कोई निन्ने करना ही पड़ता है और निन्ने अपना प्रभाव छोड़ जाता है आज किये गए निन्ने भविषय में सुख, अतवा, दुख, निर्मित करते हैं ना केवल अपने लिए, अपने परिवार के लिए भी, आने वाली पीडियों के लिए भी, जब कोई दुविधा सामने आती है तो मन व्याकुल हो जाता है, अनिश्चय से भर जाता है, निर्ने का वोक्षन युद बन जाता है और मन बन जाता है युद भूमी, अधिकतर निर्ने हम दुविधा का उपाय करने के लिए ने, केवल मन को चांद करने के लिए लेते हैं, पर क्या, कोई दौडते हुए भोजन कर सकता है? नहीं, तो क्या युद से जूचता हुआ मन, कोई युग्य निर्ने ले पाएगा? वास्तव में, शांत मन से जब कोई निर्ने करता है, तो अपने लिए सुखत भविष्य बनाता है, किन्तु, अपने मन को शांत करने के लिए जब कोई निर्ने करता है, तो वो विक्ती भविष्य में अपने लिए काटो भरा व्रिक्ष लगाता है, स्वयम विचार कीजिएगा जीवन ने आने वाले संघर्षों के लिए जब मनुष्य स्वयम को योग्य नहीं मानता जब उसे अपने ही बल पर विश्वास नहीं रहता तब उस सद गुणों को त्याग कर दुरगुणों को अपनाता है पस्तिता मनुष्य के जीवन में दुर्जन का जन भी तब लेती है जब उसके अंतर में आत्म विश्वास नहीं होता आत्म विश्वास ही अच्छाई को धारन करता है यह आत्म विश्वास है क्या? जब मनुष्य ये मानता है कि जीवन का संखर्ष उसे दुर्बर बनाता है तो उसे अपने उपर विश्वास नहीं रहता वो संखर्ष के पार जाने के बदले संखर्ष से छूटने के उपाय ढूनने लगता किन्तु जब वो ये समझता है कि ये संखर्ष उसे अधिक शक्ति शाली बना दें ठीक जैसे व्यायाम करने से देह की शक्ति बढ़ती तो प्रतेख संखर्ष के साथ उसका उत्साह बढ़ता है अर्थात आत्मों विश्वास और कुछ भी नहीं मन की स्थिति जीबन को देखने का दृष्टि कोन माद रह और जीबन का दृष्टि कोन तो मनुष्य के अपने वश में होता है स्वैम विचार कीजे पिता सदा ही अपने संथां के सुक्त की कामना करते हैं उनके भविश्य की चिंता करते रहते इसी कारण वर्ष सदा ही अपने संतानों के भविष्चे का मार्ग स्वयम निश्चित करने का फ्रेट्न करते रहते जिस मार्ग पर पिता स्वयम चला है जिस मार्ग के कंकर पथर को स्वयम देखा है मार्क की छाया, मार्क की धूप को स्वयन जाना है उसी मार्क पर उसका भुत्र भी चले यही इक्षाय रहती है हर पिताई निसन देख, उत्तम भावना है यह किन्तु तीन प्रश्णों के उपर विचार करना हम भूली जाते कौन से प्रश्ण? प्रथम प्रश्ण क्या समय के साथ प्रतेख मार्क बदल नहीं जाते? क्या समय सदा ही नई चुनाओतियों को लेकर नहीं आता? तो फिर बीते हुए समय के अनुभव नई पीडी को किस प्रकार लाब दे सकते हैं? दूसरा प्रश्ण क्या प्रतेख संतान अपने माता-पिता की छवी होता है? हाँ संतानों को संस्कार तो अवर्श्य माता-पिता देते हैं कि तू भीतर की शंता भीतर की शंता तो इश्वर देते हैं तो जस मार्क पर पिता को सफलता मिली है विश्वास है कि उसी मार्क पर और चुनौतियां लापकारी नहीं होती क्या प्रemor प्रतिक नया प्रश्न एक नए उत्धर का द्वार नहीं कُलता तो फिर संतानों को नए-विश्णों संघर्ष्ण चूफन रखन डूर रखना यह उनके लिए लाब करना कहलाएगा या आनी पहुचाना तार्द जिस प्रकार संतान के भविश्य का निर्मान करने के बदले उसके चरित्र का निर्मान करना श्रेश्ट है, वैसे ही संतानों के जीवन का मार्ग निश्चित करने के बदले, उन्हें नई संखर्षों के साथ जूजने के लिए मनो बल बग्यान देना अधिक लाबदायक नहीं दिचार कीजे मनुष्य की सबसे बड़ी दुर्बलता क्या होती है सूची धन प्रेम अहंकार मनुष्य की सबसे बड़ी दुर्बलता होती है उसके रहस से चाहे आप कितने भी शक्तिशाली क्यों नहीं कितने भी प्रबल क्यों नहीं परंतु उसके रहस से उसके नाश की चाहभी होती है इसलिए यदि प्रबल रहना है शक्तिशाली रहना है समर्थ रहना है तो अपने रहस्य को किसी को भी ना बताए ना मित्र को और ना ही शत्रू को चुकि समय पढ़ने पर कब कौन शत्रू हो जाए ऐसा कहना संभव नहीं विभीशन को रावड के अमरित कुंड का ग्यात था इसलिए प्रभुश्री राम रावड का बद करने में सभल हो सके इसलिए उचित यही है कि आप अपने रहसवे को स्वयम तक ही सीमित रख्ते मनश्य जीवन की परिक्षा में सफल होने के लिए क्या नहीं करता है वो परिश्रम करता है दोड़ भाग करता है और ये सब करने के पश्चाद भी जब उसका काम नहीं बनता तो वो नकल करता है, है ना? तनिक लोटी अपने बच्पन में, स्मरन कीजिए अपने बच्पन की स्मृतियों का क्या स्मरन हुआ? विध्याले में जब आप परिक्षा देने जाते थे, तो क्या होता था? परिक्षा देने जाता ही था, और उत्तीन भी हो जाता था, है ना? परन्तु जीवन की परिक्षा ऐसी नहीं होती, नकल करने वाला सफल नहीं होता, कारण? विद्याले में सब के प्रश्णपत्र एक होते दे परंतु जीवन के प्रश्णपत्र और उनकी कटनाई सब के लिए भिन्न होती तो निश्चित रूप से उनके उत्तर भी भिन्न होंगे न इसलिए यदि आपको जीवन में सफलता पानी है तो नकल ना कीजिए स्वयम के प्रश्णों का उत्तर स्वयम ढूंडी और सफलता आपकी ही होगी मनुष्य का जीवन हार और जीत विजय और पराजय सफलता और आसफलता के मध्य जूलता रहता है आपके साथ भी ऐसा होता होगा है ना जब आप सफल होते किसी चुनौती पर विजय पाते हैं तो मन प्रसन्नता से आनंद के उपवन में जूमने लगता है और जब आप आसफल होते हैं तब मन दुख और पीडा के सागर में डूपने लगता है परन्तु वास्तव में सफलता और आसफलता है क्या तनिक ध्यान से सूचिए ये केवल हमारी मनुस्थिती मात्र है हमारी पराजय तब नहीं होती जब हमारा शत्रू विजय प्राप्तरल हमारी पराजय तब होती है जब हम पराजय स्विकार करने हम आसफल तब नहीं होते हैं जब हम लक्षन पासके हम आसफल तब होते हैं जब हम प्रयास करना बंद करते हैं इसलिए प्रयास करते रहें और हार ना मानें क्योंकि जिस दिन आप हार स्विकारना बंद कर देंगे जीत आपके चर्णों में हो आप सबने बर्गत के वरिक्ष को तो देखा ही होगा क्या आपको ग्यात है बर्गत के वरिक्ष के बीज का आकार राई से भी छोटा होता है परंतु बर्गत का वरिक्ष संसार के महाकाय वरिक्षों में जाना जाता है जब उसका जन्म होता है तब उसमें वो जटाए वो शाखाए नहीं होती परंतु जैसे जैसे उसका विस्तार होता है जैसे जैसे वो अधिक शाखाओं का भार उठाता है अधिक पत्तियों का सिर्जन करता है वैसे वैसे उसकी शाखाए जटाए बनकर जड़ तक पहुँचती है और इस व्रिक्ष को सहारा देती है ये जीवन का बहुत महत्वपूर्ण पत है बिना लोब लालच, शुबकार रिकर, अन्य लोगों की सहायता करें धीरे धीरे आपने जिनकी सहायता किये, वो आपके सहायक बनते जाएंगे आपकी जड़ो को और बलशाली बनाएंगे, आयू, मान और आकार बढ़ाएंगे सह जीवन, सहायता और निशकाम कर्म आपको मृत्यू के पश्चात भी मरने नहीं देगा आपको अमर रखेगा हमारा शरीर प्रकृती का एक महान अविश्कार है इससे जटिल संगरचना संसार में और कोई नहीं हमारा शरीर जितना जटिल है, यदि इसे ठीक से जाना जाए तो इससे अधिक सरल ग्यान देने वाला और कोई नहीं हमारे शरीर में पंच इंद्रिया होती है जो हमें भाव, गुण और वस्तूओं का बोध कराती है हमारे पास आखें, नाखें, स्पर्ष के लिए त्वचा है, कान है, और जीभा है सबका भिन्द भिन्न कार है, आखों से देखना, कानों से सुनना, नत्नों से स्वास लेना त्वचा से स्पर्ष करना और जीभा से स्वाद लेना परन्तु क्या आपने कभी सोचा कि प्रकृति ने हमें दो आखे दी दो नत्मे दी दो कान दी स्पर्श के लिए ये पूरा शरीर दी परन्तु जीभा केवल एक दी ऐसा क्यूं चुकि प्रकृति चाहती है कि हम देखे अधिक सुने अधिक और ज्ञान अधिक अर्जित करें बोले कम चुकि अधिक वाचाल नाश को निमंत्रन दीता है स्मरन रखिएगा पेस सदा यही कहते आएं कि यदि आगे बढ़ना है तो अपनों का साथ दो सत्य कहते हैं अपनों का साथ देना ही चाहिए परन्तु साथ देने से पूर्व ये अवश्य पहचाल नेना चाहिए कि अपने है कौन क्या अपने वही होते हैं जिनके साथ हमारा रख संबंध होता है या अपने मित्र अपने वो होते हैं जो हमें सदकार के लिए प्रेदित करें हमें आगे बढ़ाए हमारा साथ दे और वो जिनका साथ देने से समाज का नाश्य धर्म की हानि वो सगे हो करके भी सगे नहीं होते इसलिए जब अपनों की परिभाशा का चुनाओ करें तो उन्हें अपना माने जो आपका साथ दे उन्हें नहीं जो हमें अध्यान के मार्ग पर ले जाएं आप जिनसे प्रेम करते हैं सदा उनके समीब रहना चाहते हैं नहीं चाहते कि कभी अपनों से दूर होना पड़े बिछड़ना पड़े परन्तू एक समय के पश्चार अपनों से दूर हो जाना उन्नती के लिए अवश्चक है आप माता पिता हैं यदि आप अपनी संतान के जीवन के हर पक पर उनका मार्ग दर्शन करते रहेंगे तो आपकी संतान स्वैम मार्ग चुनना कैसे सीखेगी मार्ग के काटों से स्वैम को बचाना कैसे सीखेगी इसलिए एक समय के पश्चार अपनों से बनाई गई दूरी सदा लाब दायक रहती है आज मैं आप सबको एक कथा सुनाता हूँ एक दिन प्राता है एक व्यापारी अपने घर से निकला घर से निकलते ही एक बिल्ली ने उस व्यापारी का मार्ग कारती है व्यापारी खबरा गया वो फिर से घर लोड़ गया और शुब घड़ी की प्रतीक्षा करने लगा और जब वो पुना अपने घर से निकला तब वो वाहन जा चुका था जिससे राजा तक पहुँचकर उसे भेट देनी थी राजा को भेट नहीं मिली राजा क्रोधित हो गए राजा ने उस व्यापारी का व्यापार बंद करवा दिया इस कारण व्यापारी क्रोधित होकर घर पर अपनी पत्नी से लड़ बैठा पत्नी अपने बच्चों समेत मैके वापस चली गए और उस व्यापारी की जीवन में यदी कुछ रह गया था तो केवल अंधकार और इन सब का कारण वो उस बिल्ली को मानता रहा जिसने उसका मार्ग काटा था ऐसा ही एक दूसरा व्यापारी राजा को भेट देने निकला और उस व्यपारी का मार्ग भी एक बिल्ली ने काट दिया वो व्यपारी तनिक घबराया परन्तु उसने आगे बढ़ना अधिक उचित समझा राजा तक वो समय पर पहुँचा उसने राजा को भेट लिए राजा प्रसन्य होई और राजा ने व्यपारी को अपना व्यपार बढ़ाने की अनुमती दी स्वन आभूशन दी जब व्यपारी घर पर पहुँचा तो पत्नी को आभूशन और अपने बच्चों को देने के लिए वस्त्र थे उसके पास हर ओर प्रसन्यता थी समझ रहे हैं ना दोनों के साथ एक ही प्रकार की खटना हुई परन्तु दोनों की प्रतिक्रिया भिन थी ऐसा ही हमारा जीवन भी है हमारे जीवन में प्रारब्द का अपना स्थान है परन्तु उससे कई अधिक महत्वपून हमारी प्रतिक्रिया हमारे सोच का प्रभाव है चुकि यही हमारे जीवन को आकार देते, इसलिए अपनी सोच को सकारात्मक रखिए, आपका जीवन सदैव आनंद मैं हम सभी अपने जीवन में कोई ना कोई कार रिकरते हैं, कार रिकरते हैं तो ठकान की अनुबूती होती हैं, और यदि ठकान ना उत्रे, तो कार करने का मन नहीं करता हैं, हम आशा करते हैं कि कदाचित एक दिन में 24 के स्थान पर 26 घंटे होते, तो अराम करने के लिए हमें और अधिक समय मिल जाता हैं, हमें ऐसा अनुभव होता है कि हम बहुत अधिक कार कर रहे हैं, है ना? परन्तु क्या आपने गभी सोचा हैं कि जो लोग संसार में सफल हैं, उनके पास भी सफल होने के लिए दिन में केवल 24 घंटे थे, तो फिर वो सफल क्यों हैं? इसका एक छोटा सा रहस्य है, वो वो कारे चुनते हैं, जो उन्हें प्रिये, जिसे करने में उन्हें आनंद आता है, उन्हें लगता ही नहीं कि वो कार कर रहे हैं, उन्हें लगता है कि वो प्रतीपल आनंद मना रहे हैं, और जब आप आनंद मनाते हैं, तो ठकान कैसे हैं इसलिए यदि आप जीवन में कोई भी कारे करें तो वो आपके मन को भाना चाहिए या जो कारे आप कर रहे हैं उसे अपने मन को भा देने दो सफलता आपको मिलेगी कभी सोचा है हमारा जीवन भी उस रेट की घड़ी की भाती है जो रेट मीचे गिर चुकी है वो हमारा अतीत है जो अब भी उपर है वो हमारा आने वाला भविश्य है और वर्तमान ये संकुचित स्थल है जहां से धीरे धीरे करके रेट गिर रही है अर्थाद हमारे पास जीने के लिए यही एक शण है उसका उपयोग कैसे करना है ये हम पर निर्भर करता है जो बीट गया उसका दुख मनाना है या जो भविश्य में होने वाला है उसकी प्रतीक्षा में क्रोध करना है सब कुछ करने के लिए यही एक शण है प्रसन रहना है तो उसके लिए भी यही एक पल है प्रतीक्षा करते रहोगे तो ये पल भी भूत काल में बदल जाएगा इसलिए आनंद के लिए परोपकार के लिए प्रतीक्षा ना कीजी आपके पास जो पल है उनका भरपूर सदुप्योग कीजी चुकि इस घड़ी को पलट कर आप फिर से समय अविश्य गिन सकते हैं परन्तु अपना बीता हुआ समय आप वाबस नहीं लोटा पाएंगे मनुष्य भी बड़ा विचित्र प्राणी है अपनों से नीचे के अस्तर के लोगों को वो हेद रिष्टी से देखता है उनका उपहास उड़ाता है उनसे बार बार कहता है कि तुम्हारा कुछ नहीं हो सकता तुम भविश्य में कुछ नहीं कर पाओगे जब मनुष्य के पास धन संपत्ति मान होता है तो वो दूसरों का आदर नहीं करता परन्तु वो एक बात भूल जाता है कि उससे भी अधिक शक्तिशाली कोई अस्तित्व में है और वो है समय काल काल अपना चक्र कब बदलेगा ये कोई नहीं जानता समय अपनी करवट कब लेगा ये कोई नहीं जानता कोईला भी समय के साथ साथ हीरे में परिवर्थित हो जाता है इसलिए जीवन में कभी भी किसी का भी उपहास नहीं उड़ाना चाहिए गर्भ अभिमार और अहंका ये तीनों सुनने में एक जैसे लगते हैं परन्तु तीनों का अर्थ भिन होता है और परिणाम भी तीनों का आरंब प्रेम से होता है स्वयम से प्रेम परिश्रव हमारे मन में गर्व को जन देता है और सफलता अभिमान जगाती है यहां तक ठीक है परन्तु जब ये भावना अहंकार बन जाती है तब वो समस्या बन जाती है चुकि सबसे बुरा अन अहंकारी का ही होता है परन्तु मनुश्य के लिए पहिली यही है कि पहचाना कैसे जाए कि अहंकार जग गया है और उसका दमन अवश्यक है इसका उत्तर मैं नहीं आपका मन देगा जब तक आप स्वयम से प्रसन है जब तक आप सबसे उचा उठने का प्रयास कर रहे है तब तक ही परन्तु जब आपके मन में दूसरों को नीचा समझने का भाव आ जाए तो साबधान हो जाईए चुकि यही अहंकार है जो वास्तव में आप सो हीन कर रहा है आज मैं आप सब को एक कहानी सुनाता एक दिन गोकुल में दो व्यपारी आए एक व्यपारी शहद का था बड़ा मीठा शहद था उसका परन्तु वो गोकुल में टिक नहीं पाया उसके व्यपार ने घाटा खाया और शीग्र ही वो गोकुल छोड़कर चला गया और दूसरा व्यपारी मिर्च का था पहले दिन वो एक पोटली लाया और दूसरे ही दिन वो पूरी बैल गाड़ी भर कर लाया और धीरे धीरे पूरी मतुरा में उसकी धाक चम गई मुझे बड़ा अश्चर हुआ तो मैंने बाबा से पूछा कि ऐसा क्यों कि एक मीठे शहद का व्यपारी कंगाल हो गया और एक मिर्च का व्यपारी धीरे धीरे नगर सेथ बन गया बाबा मुस्कुराए और उन्होंने कहा कि मीठी बोली बोलने वाले की तीखी मिर्च भी बिख जाती है और जो कड़वी बोली बोलता है उसका मीठा शहद भी नहीं बिखता वाँ कितने उत्तम विचार है उनकी और उचित ही है मनश्य अपने जीवन में सदैव अपने वचनों से उठता है और अपने वचनों से ही गिरता है इसलिए अपने जीवन में सदैव मीठी बूली बूलने का प्रयास कीजिए आपका जीवन सरल हो जाएगा मनुष्य की सबसे बड़ी दुर्बलता क्या होती है सूची, खन, प्रेम, अहंकार मनुष्य की सबसे बड़ी दुर्बलता होती है उसके रहस से चाहे आप कितने भी शक्तिशाली क्यों ना, कितने भी प्रबल क्यों ना परंतु उसके रहस्य से उसके नाश की चाभी होती है इसलिए यदि प्रबल रहना है, चक्पिशाली रहना है, समर्थ रहना है तो अपने रहस्य को किसी को भी न बताए ना मित्र को और ना ही शत्रू को चुकि समय पढ़ने पर कब कौन शत्रू हो जाए ऐसा कहना संभव नहीं विभीशन को रावण के अमरित कुंड का ग्यात था इसलिए प्रभुश्री राम रावण का वद करने में सभल हो सके इसलिए उचित यही है कि आप अपने रहस्य को स्वयम तक ही सीमित रखे युवा अवस्था भी हमारे जीवन का कितना सुन्दर काल होता है न पाहू में बल, मन में कुछ बड़ा कर जाने की चाह आखों में भविश्य के सुन्दर और पूमल सपने और इसी अवस्था में मनश्य के भीतर बनबता है प्रेम किसी को देख कर उस पर मन मोहित हो जाता है और फिर मनुष्य अपना सब कुछ उस पर निवचावर कर देना चाहता है फिर प्रेम की परिनिती होती है विवाह में क्यूँ? सब को अपने खटे मीठे संस्मरण हो आए न परन्तु यही से अधिक्तर माता पिता और संतान के मद्द विचारों का विरोध प्रारंब हो जाता है संतान को लगता है कि उसका चुना जीवन साथी ही उसके लिए उप्युक्त है और माता पिता को लगता है कि संतान अंजाने में भूल कर रही है संतान का तर्क होता है कि उसे विवा किस्से करना है यह उसका अधिकार है और माता पिता का तर्क यह होता है कि अब भी जीवन साथी चुनने की समझ संतान में है ही नहीं तो इस अवरोध को काटा कैसे जाए उचित निर्णा कैसे लिया जाए इसका एक ही मार गया अपने उत्तरदाइत्व का भान और अपनों से बड़ों के मापड़ंडों का भान विवा करने से पूर्व ये जालनेना अवश्यक है कि विवा केवल अपने प्रेम को पाने का मार नहीं है अपितु विवा से जीवन का एक नया द्वार भी खुलता है और हर नए जीवन के साथ नए उत्तरदाइत भी होते हैं और यदि इन उत्तरदाइत को को समझ कर निर्ने लिया जाए तो विश्वास कीजिए आपका दमपत के जीवन आनन से भरा रहेगा और आपको कभी ये पच्छतावा नहीं होगा कि आपने कोई अनुचित निर्ने लिया जब सागर का जल वाश्प बनकर उड़ता है तब वो हमें दिखाए नहीं देता मेग उस जल को अपने भीतर छिपा लेते हैं लंबी यात्रा करते हैं प्रयास करते हैं कि वो जल सदा उनके भीतर छिपा रहे परन्तु जब बायू का वेग उन्हें उड़ा कर किसी पर्वत से ले जाकर के टकरा देता है तब उन मेगों को बरसना ही पड़ता है चुकि यही नियती है यही प्रकरती है चुकि जल को सागर में जाकर मिलना ही है ठीक ऐसा ही हमारे साथ भी होता है हम सत्य अपने मन के मेगों में चाहे जितना चिपाने का प्रयास कर लें परंतु समय की आंधी उसे वास्तविक्ता के परवत से ले जाकर के टकराकर हमारे समक्ष ले ही आती है जिस भय के कारण आप सत्य को सामने नहीं लेकर आना चाहें एक दिन वही भय हमारे समक्ष आकर खड़ा हो जाता है और फिर हम लाचार हो जाते हैं चुकि हमने उस भय का सामना करने की तैयारी नहीं की होता है इसलिए सत्त से भागे ने, उसे छिपाए भी ने, उसे स्विकार करें भविश्च की बड़ी विपत्ती से बच जाएंगे कभी कभी आप सब के जीवन में एक ऐसी विचित्र समस्या अवश्याती है कि शक्तिशाली के समक्ष मौन हो जाएं कि उस शक्तिशाली से विवात करने से बचने के लिए आप मौन रह जाते हैं मानता हूं ऐसा करने से आप एक विवात से बच जातें एक संखर्ष से बच जातें परन्तु ऐसा बचाओ एक बड़े संखर्ष को जन दे देता है कैसे? हमारा मौन रहना अंजाने में उसका समर्थन बन जाता है और वो स्वयम को अधिक शक्तिशाली अनुखफ करता है और यहां से हमारा दमन प्रारंब हो जाता है एक के बाद एक हम अन्यायम अन्चाहे रूप से समलित होते चले जाते तो इसका तोड़ क्या है? यह समझने के लिए यह जानना आवश्यक है कि ऐसी कौन सी बात है जो आपको विरोध करने से रोकती है यह सामने वाले की शक्ति नहीं जो आपको रोकती यह आपके भीतर चिपा भै है जो आपको रोकता है हां, कभी कभी भै आपकी सुरक्षा अवश्यकर सकता है परन्तु साथ साथ यह भी जानना आवश्यक है कि यह भै ही है जो आपको मौन भी रखता है इसलिए अपने मन से भै को निकाले और खुल कर अनीती का अन्याय का विरोध कीजी और फिर देखिएगा आपका मन कितना मुक्त कितना हलका अनुभब करेगा अन्याय कर अन्याय करें झाल